नमस्कार दोस्तों वेलकम टू माई यूटूग चैनल वेलकम लाइफ तो आपका फिर से एक बार वेलकम लाइफ में बहुत-बहुत स्वागत है चैनल पर पहली बार आए हो अगर आप पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज सब्क्राइब कर ले और वीडि चला रही है कार चला रही है और ऐसा नहीं है ट्रक भी चला रही है कुछ ट्रक तो बहुत एक या दो जिनको चलाना आता है वैसे बस चला रही है और रोडवेज में क्या है कि कंडेक्टरी भी कर दिए तो महिला इस टाइम बहुत आ गए अब मैं बात करता हूं कि कार जब भी हम चलाते हैं तो उसके बाद कई बार आपके मन में सवाल होता होगा कि ट्रक में हमें कितना टाइम लगेगा हमें सीखने में और कितनी मुष्किल हमें जहिल नहीं पड़ेंगे तो देखिए सबसे पहली बात सबसे इंपोटेंट जो है वह सबसे पहले आपको रूब फोलो करने चाहिए जो भी हाईवे पर रूल होते हैं देखिए आप गाउ में या फिर किसी ऐसे छेतर में जहां पर भीड़ बार नहीं है या फिर कोई सिगनल बगारा नहीं है वहाँ पर तो आप असानी से चला लोगे लेकिन जो कार चलाता है उसको सभी सिगनल्स के बार मे तो डैली की सबसे कठोर ड्राइविंग मानी जाती क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर यह कहा जाता है कि कोई दिल्ली चला गया नहीं पहली बार तो चला जाएगा लेकिन निकले रहने उसमें से तो मैं तो कभी गया नहीं गाड़ी लेकि दिल्ली तो आप गया है तो मुझ traกष चलाना उससे भी आच्छा है ट्रक बहुत जल्दी सीख़ाऊगे और बहुत जल्दी सीख जाते हैं क्योंकि traONA की ड्राइंग बहुत अच्छी ड्राइंग् है बहुत ही असानी से चलाते है इसमें देखे फरक क्या है चेंजिंग ज्यादा changing नहीं है पांच ऐसी चीज़े बताऊँगा जो change है और जो थोड़ी सी ज्यादा नहीं थोड़ी सी difficult है तीकि सबसे पहला सबसे पहला जो लगता है सबको डर लगता है वो होता है लंबाई एक कार की लंबाई होती है छोटी और एक ट्रक की लंबाई बड़ी होती है सबसे पहला डर लगता है इसमें तो जब आप बैठो गए वहाँ पे तो आपको पूरा अंदाज आ जाता है 10 या 15 दिन में छोटी गाड़ी चलाई हुए तो उसमें इतना difficult नहीं होता है और शुरु से कोई बंदा आ जाता है और वो चलाता है तो उसका थोड़ा कठो लगता है पॉइंट नमर वन की एक तो लंबा है पॉइंट नमर टू गैर्स कि इसमें जो आप गैर लीवर होता है वो थोड़ा सा हाई मान लिजिए लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब जो गाडिया है उनमें एक medium जो कार होती है उसी प्रकार का जो गाइर लगाने का शिस्टम है बहुत ही आराम से गाइर लग जाते हैं जब मैंने तो उस टाइम गैर बहुत हार लगते थे शुरुवात में लगते भी हैं एक दो मिन्ट या एक दो दिन कह लिए उसमें आपको परिशानी आएगी और थर्ड नंबर थर्ड नंबर जो बहुत ज्यादा क्योसन होते हैं बहुत से जो है ड्राइवर जो कम ड्राइवर है या फि लेफ्ट साइड जेज्जमेंट का देखिए ऐसा है कि किसी को भी पहले समझ में नहीं आता है जब आप चलाने लग जाते हो कार कोई मालिजिया आप चलाओ गया तो उसमें अंदाजे लगाना आपके एक अंदाजे से ही चलती है उसमें कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है यह बात करते हैं कि हम गाड़ी को बैक कैसे करेंगे इतनी बड़ी गाड़ी को देखिए बैक में अगर आपके पास ट्रक है तो उसमें दो आदमी आपको हमेसा ही रखने चाहीए एक कंड़क्टर आपको हमेसा ही रखना पड़े है मेरा तो मानने यह है क्योंकि एसी जगा यह है और अब बात कर लेते हैं कि गाड़ी का ये पॉइंट आपको सबसे ज़्यादा आना चाहिए और इससे आपको जो है बहुत कुछ नोलिज मिलती है मेहनत थोड़ी होती है जब भी आप अगर आप ये सोतर हो कि मैं किसी गाड़ी वाले के पास जाओ थोड़ी दिन सीख लूँ तो टायर खोलना कसना टायर पिंचर को देखना क्या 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 उसमें प्रॉब्लम है यह चीज़े आपको जरूर आनी चाहिए टायर की हवा कितनी कम है टायर पिंचर है नहीं है अब गाड़ी खड़ी थी 15 दिन की बात होगी एक वीडियो बनाया थे कि यह पैंचर तो उसका टायर वाक्य में पिंचर था और उसको पता नहीं था ड्राइवर को नया ड्राइवर था तो देखिए यह मिस्टेक आपके टायर को नुक्सान क अगर मालिक है तो आप आपको नुक्सान है परेशान हो जाएंगे अगर कहीं रात में आपकी खराब हो जाती है तो वहां पर आप जाते हो गाड़ी का टायर फट गया इस टैपनी आपके पास है नहीं तो बहुत बड़ी प्रोब्लम है तो देखिए कार चलाने में और इस आपका जो है फोकस इतना नहीं होगा एक छोटी गाड़ी में बहुत लंबी नजर रखनी पड़ती है इसमें आसानी साब चला सकते हैं तो यह कुछ मेरा सदेशन था इस वीडियो के मादम से कार और ट्रक के बारे में कार से ट्रक कैसे सिख्या तो वीडियो पसंद आया त तो प्लीज एक लाइक कर देने चैनल पर पहली बार आया है तो सब्क्राइब कर लेने इसी तरह के वीडियो आपको मिलते रहेंगे